क्या बोलते हैं? जिद्दी बुल्स। और इसको दोस्तों शेक आउट ट्रेडिंग सेटअप बोलते हैं। स्टेज टू का जो पूरा ब्रेकआउट कैंडल है, स्टेज टू दोस्तों बहुत ही स्ट्रॉन्ग अपसाइड देता है आपको। दोस्तों जो लास्ट वाला जो स्टॉक हो ना वो मिस मत करना, मैं बहुत ही जल्दी डिस्कस करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sunil Gurjar और मेरे इस वीकेंड वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ना, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगा आप सभी लोगों के लिए। क्यों? थोड़ी ही देर में आपको पता लगेगा, कुछ ही सेकंड के अंदर। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Nifty और Bank nifty के बारे में कि वो आने वाले दिनों में कैसे लग रहे हैं, कहाँ पे वो important resistance and support level है जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। उसके दोस्तों बाद में हम लोग बात करेंगे Breakout stocks के बारे में, और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत सारे ब्रेकआउट स्टॉक लेकर आया हूं और मुझे ऐसा लगता है कि वो ब्रेकआउट स्टॉक बहुत ही उम्दा आपको रिटर्न दिखा सकते हैं, बहुत ही अच्छा अपसाइड दे सकते हैं कुछ ही आने वाले दिनों के अंदर। और ये वीडियो के लास्ट के अंदर, मतलब ये वीडियो के लास्ट में जो मैं बता रहा था कि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, ये वही चीज़ के कारण होगा। दोस्तों ये वीडियो के लास्ट में हम लोग बात करेंगे एक स्टेज टू ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में। दोस्तों एक स्टॉक है जिसने स्टेज वन का फॉर्मेशन बनाया और अब वो स्टेज टू का ब्रेकआउट दे दिया है। अब कभी भी कोई भी दोस्तों स्टेज टू का ब्रेकआउट देता है ना, तो वो आपको वहां से I would say कि मल्टी बैगर रिटर्न दिखाता है और बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग अपसाइड देखने मिलता है वहां से। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये स्टॉक को मिस मत करना, ये लास्ट वाले स्टॉक को, ठीक है। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ, मार्केट की बात करेंगे, ठीक है। तो अभी हमें जो स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ओके, ये है हमारा Nifty फिफ्टी का चार्ट। अभी Nifty फिफ्टी के चार्ट में क्या दिख रहा है कि एकदम एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है, ओके। अगर आप ये जो चार्ट है यहाँ से अगर आप देखोगे ना, तो यहाँ से higher highs and higher lows दिखाई दे रहे हैं। ये देखो, ये देखो, higher highs and higher lows, higher highs and higher lows, higher highs and higher lows. लेकिन अभी जो हाल फिलहाल का जो प्राइस एक्शन है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, ओके। अगर प्राइमरी ट्रेंड देखोगे ना दोस्तों पूरे Nifty फिफ्टी का, वो अप ही है, लेकिन पिछले चार पांच महीनों में क्या हुआ है दोस्तों, जो आपके जो दोजी कैंडल, जो आपके स्पिनिंग टॉप, जो वैसे जो कैंडल स्टिक बन रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं दुविधा पैदा कर रहे हैं। क्योंकि अगर आपको कभी भी कोई भी इंडेक्स में, कोई भी स्टॉक में अगर आपको ऐसे पैटर्न दिखाई दें, अगर आपको बैक टू बैक ऐसे कैंडल दिखाई दें, तो वो एक अंदेशा देते हैं कि यहाँ से या तो मार्केट बहुत ज़्यादा गिर सकता है या फिर यहाँ से साइडवेज में रह सकता है। तो ये मार्केट ना पिछले दो महीने से साइडवेज में ही है। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा कि ये जो ऊपर का जो रेंज है ना, ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। बाईस हज़ार आठ सौ का या फिर बाईस हज़ार सात सौ पचास उसके ऊपर जाता है ना, तो यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड देखने मिलेगा, ओके। और तब तक मैं बोलूंगा कि आपको वेट करना चाहिए अगर आपको लॉन्ग पोजीशन बनाना है तो। दोस्तों ये रहा आपका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट, और वीकली टाइम फ्रेम में भी जैसे मैं आपको बता रहा था कि मार्केट है ना दोस्तों अभी साइडवेज रेंज में है। तो ये आपका है सपोर्ट, ओके, और सपोर्ट है 21,750 का। तो 22,800 का आपका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और 21,750 का ये आपका है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, ओके। और ये क्या है, ये मैं ये मैं बोलना चाहूंगा कि ये है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, ओके। तो अगर मार्केट ये दोनों के अंदर ही ट्रेड करेगा तो मैं बोलूंगा कि दोस्तों आपको ज्यादा हलचल दिखाई नहीं देगा। देखो एक जो ऑप्शन बायर होता है या फिर कोई जो ट्रेडर होता है, ठीक है, तो उसको चाहिए होता है मोमेंटम। अगर वो ऑप्शन बायर है या फिर स्विंग ट्रेडर है तो तो मोमेंटम कब मिलता है, जब रेंज का ब्रेकआउट मिलता है। तो यहाँ पे रेंज जो है ना ऊपर का वो आ रहा है 22,800 का, तो वो टूटेगा ना तो वहां से एकदम स्ट्रॉन्ग अपसाइड दिखाई देगा, तो इसका मैं वेट करना चाहिए। लेकिन अगर मुझे कोई बोले कि सुनील सर मुझे करना है swing trading, ओके, तो swing trading में क्या कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो swing trading के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि क्या कर सकते हैं हम लोग। swing trading के लिए दोस्तों अगेन हमें वेट करना पड़ेगा, या तो अगर Nifty यहाँ पे आएगा, ओके, और यहाँ पे अगर कोई रिवर्सल कैंडलस्टिक बनाता है तो यहाँ पे आप पोजीशन ले सकते हो ऊपर के साइड का, और यहाँ से एक रिवर्सल ट्रेड बनता है। और या फिर आप वेट करो ये ब्रेकआउट होने का, जब ब्रेकआउट हो जाएगा तब यहाँ पे आप एक पोजीशन बना सकते हो। तो ये दोनों जगह हैं जहाँ पे आपको स्विंग ट्रेड का पोजीशन लेना चाहिए, ओके। तो ये रहा दोस्तों मेरा Nifty का व्यू। अभी दोस्तों हम लोग चलते हैं Bank nifty के ऊपर और देखते हैं कि Bank nifty कैसा लग रहा है, ठीक है। तो Bank nifty के अंदर आप देखोगे ना दोस्तों, आ, देखो मंथली टाइम फ्रेम में आपको अगेन बोलूंगा कि इतना कोई खास लग नहीं रहा है, ठीक है। मंथली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे ना, ये देखो ये रहा मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर भी दोस्तों यहाँ पे एक चैनल दिखाई दे रहा है जो है डेली टाइम फ्रेम पे, लेकिन यहाँ पे है ना ये पिछले दो महीने से अगर आप देखोगे दोनों कैंडल, तो जो करंट वाला जो कैंडल है ना प्रीवियस मंथ के कैंडल के अंदर ही समाया हुआ है, ये देखो। तो ये भी है ना दोस्तों साइडवेज में ही फंसा हुआ है, मोटा मोटी मैं आपको बोलूंगा, ठीक है। ये ज़्यादा कुछ हलचल कर नहीं पा रहा है पिछले एक दो महीने से। तो एक दो महीने से दोस्तों मार्केट है ना एकदम टाइट रेंज में फंसा हुआ है। जब तक ऊपर का रेंज टूटता नहीं है तब तक मैं सलाह नहीं दूंगा एक बाय करने की, ओके। आ, तो ये अगेन आपका रहा वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट। वीकली टाइम फ्रेम पे अगेन 46,650 का सपोर्ट है और 49,900 का आपका रेजिस्टेंस है। अगर मार्केट इसको क्लियर करते हुए दिखाई देता है तो स्ट्रॉन्ग अपसाइड देखने मिल सकता है। लेकिन अगर मुझे कोई पूछे कि सुनील सर मुझे पोजिशनल ट्रेड लेना है तो मैं क्या करूं, मैं मैं बोलूंगा कि यहाँ पे आप ले सकते हो, ओके। Nifty के अंदर काफ़ी वो चढ़ चुका था, ऊपर चले गया, तो वो वहाँ पे कोई पोजिशनल ट्रेड दिख नहीं रहा है मुझे, लेकिन इसके अंदर दिख रहा है, ओके। तो ये आपका स्टॉप लॉस हो सकता है और ऊपर का जो ब्लैक लाइन है आपका बाय रेंज हो सकता है, वहाँ पे आप बाय कर सकते हो। लेकिन अगर आप मुझे पूछो कि मुझे स्विंग ट्रेड के लिए क्या करना चाहिए, ओके, तो स्विंग ट्रेड के लिए भी सेम, ओके, स्विंग ट्रेड के लिए भी मेरा व्यू सेम रहेगा दोस्तों। अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे एक चैनल दिखाई दे रहा है मुझे यहाँ से, ओके, ये चैनल भी दिखाई दे रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि अगर ये Nifty, ये जो चैनल का जो लोअर बैंड है, ओके, जो राइजिंग लोअर बैंड है उसके वहां से तीन से चार बार I would say support ले लिया है, ठीक है। ये देखो आपको भी मैं दिखाता हूँ, अभी जस्ट देखो आप, ये देखो यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया और यहाँ पे सपोर्ट लिया। तो ये जो बार बार जो सपोर्ट लिया ना दोस्तों, वो ये दर्शाता है कि ये ना एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन जोन है Bank nifty के लिए। तो यहाँ पे एक ट्रेड बनता है, जैसे इसके ऊपर जाएगा, आ, ये वाली जो लाइन है ऊपर की ब्लैक लाइन, यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो। और स्विंग ट्रेड के लिए स्टॉप लॉस दोस्तों आप ये लगा लेना, प्रीवियस कैंडल का लो, ओके। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है, ये जो ये जो मूव आ सकता है वो ये मूव यहाँ से लेके यहाँ तक आ सकता है और ये जो अपर बैंड है ना वहां तक जा सकता है। ये रहा दोस्तों मेरा मार्केट का व्यू। अभी दोस्तों हम लोग बात करते हैं वो स्टॉक्स के बारे में, ठीक है। जो Breakout stocks है, मैं बोला था आप बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक्स लेके आया हूं। और ये दोस्तों एक ऐसा ब्रेकआउट स्टॉक है ना जो पूरा मार्केट उसको देख रहा, मतलब सब लोग वेट कर रहे थे कि ये स्टॉक कब ब्रेकआउट देगा। और ये स्टॉक है ना आपका है मझगांव डॉक। अभी मझगांव डॉक के अंदर सबकी नजरें बनी हुई थी, टिकी हुई थी और सब वेट कर रहे थे कि ये कब ब्रेकआउट देगा। और Twitter के ऊपर आप चार्ट्स देखोगे ना तो पूरा Twitter भरा हुआ है मझगांव डॉक के चार्ट से, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो स्टॉक है ना, ये अभी इसने वेव फोर कंप्लीट किया है एलियट वेव के हिसाब से मुझे लगता है। तो मैं एलियट वेव भी करता हूँ, ये वन टू और ये जो पूरा जो था ना दोस्तों, ये पूरा थर्ड वेव था, ये मतलब सॉरी ये थ्री, थ्री वेव खत्म हुआ, ये फोर्थ वेव था और अभी फिफ्थ वेव स्टार्ट हो चुका है। तो ये जो जो पूरा वेव था ना, ये करेक्टिव वेव था और इसने ये जो पूरा पैटर्न बनाया है, ओके, वेव फोर ने, ओके, थर्ड जैसे ही खत्म हुआ, ये रहा दोस्तों आपका रेक्टेंगल कंटिन्यूएशन पैटर्न। क्या है रेक्टेंगल कंटिन्यूएशन पैटर्न, जिसके अंदर क्या होता है कि प्राइस एक अप ट्रेंड में होता है और जो प्राइस, जो स्टॉक का जो भाव है वो बार बार ऊपर नीचे बाउंस बैक करता है साइडवेज के अंदर, जो इसने किया। और मुझे ऐसा लगता है कि अभी का जो ब्रेकआउट आया है ना वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट कैंडल है, ओके। तो ये ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर हमें एंट्री करना चाहिए और जो ब्रेकआउट कैंडल का जो लो है हमारा स्टॉप लॉस बनेगा। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्योंकि अगर आपका जो ब्रेकआउट कैंडल है, अगर वो वाइड रेंज ब्रेकआउट कैंडल है, then you should always put your stop loss at the low of the breakout candle. If the breakout candle is narrow तो आपको रीसेंट स्विंग लो के वहां पे लगाना चाहिए, जो हमारा आ सकता था इस केस में ये स्टॉप लॉस। क्योंकि अभी ब्रेकआउट कैंडल वाइड रेंज है तो स्टॉप लॉस ब्रेकआउट कैंडल के नीचे ही लगाना है, ओके, इस केस में। प्लस वॉल्यूम एक्शन अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो बहुत ही उम्दा है, बहुत ही डासो लग रहा है, ठीक है। तो ये वन ऑफ इट्स काइंड लग रहा है मुझे आ, काफी दिनों से, मतलब या ये जो आ, 2023 के अंदर तीन से चार बार जो वॉल्यूम बना है आ, उसके कंपेयर में आज के दिन इतना वॉल्यूम आया है, ओके। और आज का जो वॉल्यूम था मैं आपको बताता हूँ, आज का जो वॉल्यूम है ये है टोटल I guess 10 million का वॉल्यूम है, 10 मिलियन शेयर का वॉल्यूम इसके अंदर ट्रेड हुआ है दोस्तों, ओके, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक लग रहा है, इसको आप ज़रूर रडार पे रखना। जो अगला जो स्टॉक है दोस्तों वो है हमारा कोचिन शिपयार्ड। अभी कोचिन शिपयार्ड भी मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है, मैं आपको रीजन बताता हूँ। ये स्टॉक अगर आप देखोगे ना मोटा मोटी लंबे अवधि से तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है, ठीक है, इसकी तो कोई बात ही नहीं है, मतलब स्ट्रॉन्ग एक अप ट्रेंड में है। ये देखो यहाँ से आपको दिख रहा होगा, तो अप ट्रेंड इसका बहुत ही अच्छा है। ये देखो ऊपर जाता है, टाइट जोन में जाता है, ब्रेकआउट देता है, वापस इसने ये साइडवेज में गया, टाइट जोन ब्रेकआउट, यहाँ से वापस टाइट जोन गया, ब्रेकआउट। तो ऐसा जो ये जो स्टॉक है ना, बेसिकली ये सारे जो पैटर्न्स है क्लासिकल technical analysis के, वो बहुत अच्छा फॉलो करता है कोचिन शिपयार्ड। और अभी का जो ब्रेकआउट है उसके पहले ही इसने एक कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट दिया था। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट था, और अभी जो ब्रेकआउट दिया है ना दोस्तों, इसने बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट दिया है, और ये है मिनी बेसिंग कंटिन्यूएशन पैटर्न। अभी बैक टू बैक देखो, जब लास्ट टाइम इसने ब्रेकआउट दिया था ना तो इसने स्ट्रॉन्ग अपसाइड दिखाया, ओके, ये वाला अपसाइड दिखाया, और अभी ये जो ब्रेकआउट दे रहा है ना, मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में हमें यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मिल सकता है, क्योंकि वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है और प्राइस एक्शन भी बहुत अच्छा है। तो ये हमारा एंट्री बनेगा और ये हमारा स्टॉप लॉस रहेगा ये प्रीवियस कैंडल के यहाँ पे। ओके, थोड़ा सा मैं बफर रख रहा हूँ, प्रीवियस कैंडल के वहाँ पे स्टॉप लॉस लगा रहा हूँ, और आ, मुझे ऐसा लगता है कि दोस्तों ये स्टॉक आपको एक बहुत अच्छा एक अपमूव दिखाना चाहिए आने वाले दिनों के अंदर। दोस्तों जो लास्ट वाला जो स्टॉक हो ना वो मिस मत करना, मैं बहुत ही जल्दी डिस्कस करूंगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले, कमेंट करना ना भूले। दोस्तों अगर आप कमेंट करोगे तो मुझे उससे और मोटिवेशन मिलेगा और, और अच्छे आपके लिए मैं वीडियो लेके आऊँगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो ये upsurge के यूट्यूब चैनल को भी डेफिनेटली फॉलो करना, आपको यहाँ पे ढेर सारा technical analysis के बारे में लर्निंग मिलेगा, ठीक है। तो volume action plus price action बहुत ही डासू हैं और ये स्टॉक को आप मिस मत करना, ओके। तो अगला जो स्टॉक है दोस्तों वो है garden reach ship building, okay. तो अभी ये जो गार्डन रीच है ना दोस्तों, आ, इसके अंदर क्या हुआ है, इसके अंदर बहुत एक अच्छा ट्रेडिंग सेटअप बना है। मैं आपको समझाता हूँ मैं क्यों लेके आया हूँ ये स्टॉक, एक दो मिनट लगेगा। दोस्तों अगर मैं ब्रेकआउट ट्रेड करता हूँ ना तो मेरे को ब्रेकआउट चाहिए, लेकिन ये स्टॉक ने क्या किया कि ब्रेकआउट दिया और ऊपर गया और वो ब्रेकआउट जो था वो फेक आउट में कन्वर्ट हो गया और सब लोगों का यहाँ पे है ना, मतलब ये जो ये जो इसके जो ऊपर एंटर हुए थे और या फिर या फिर इसके कहीं बीच में स्टॉप लॉस लगाया, वो सब लोगों का स्टॉप लॉस खाया इसने और सबको पागल बनाया और वापस ट्रैप किया, मतलब स्टॉप लॉस खा के वापस ऊपर ट्रैप किया। इसको दोस्तों बोलते हैं जिद्दी बुल्स। क्या बोलते हैं? जिद्दी बुल्स। और इसको दोस्तों शेक आउट ट्रेडिंग सेटअप बोलते हैं। शेक आउट ट्रेडिंग सेटअप क्यों? क्योंकि दोस्तों इसमें लोगों को शेक आउट किया, पहले बाहर निकाला, जब शेक आउट हो जाते हैं और जब वापस ब्रेकआउट होता है ना, तो दोस्तों मैं बोलूंगा कि आपका ये जो नॉर्मल एक ब्रेकआउट होता है ना, ये जो नॉर्मल एक ब्रेकआउट होता है, अगर ऐसा सेटअप कोई दिख रहा है ना, तो ये जो सेटअप है ना, ये जो शेक आउट वाला, ये सबसे अच्छा सेटअप होता है, क्योंकि अब इसमें सारे जो वीकेंड है वो निकल चुके हैं और अब यहाँ से दर्शा रहा है कि मैं अब नहीं रुकने वाला, पकड़ सकते हो तो पकड़ लो। ओके, तो काफ़ी अच्छा एक पैटर्न भी दिखाई दे रहा है, रेक्टेंगल पैटर्न बना और ब्रेकआउट दिख रहा है हमें, और जो वॉल्यूम एक्शन है वो भी काफ़ी उमदा लग रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो आपका जो ब्रेकआउट था इस यहाँ पे आपकी एंट्री होनी चाहिए और ये जो ब्रेकआउट कैंडल का जो लो है यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो ये स्टॉक को अगेन आप मिस नहीं कर सकते हो, इसको ज़रूर रडार पर रखना। अगर मंडे को आ, ये जो ब्लैक लाइन है ऊपर का जो मैंने बनाया है, ओके आई गेस या वन जीरो, देखो मैं, मैं आपको प्राइस बताता हूँ, हाँ वन जीरो एट फोर, ठीक है। और इसका जो हाई है जैसे अगर आपको निकलते हुए दिखता है तो वहाँ पे आप एंट्री ले लेना मोटा मोटी, ठीक है, लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट। अभी जो दोस्तों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है एनएमडीसी का स्टॉक। अभी एनएमडीसी मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि एनएमडीसी भी एक ब्रेकआउट स्टॉक है और इसने भी बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिया है जिस, जिसको आप मिस नहीं कर सकते, और ये भी एक स्ट्रॉन्ग एक दावेदार बन सकता है एक अपसाइड देने वाले स्टॉक के रूप में। क्यों? क्योंकि इसका जो ट्रेंड है ना दोस्तों वो तो स्ट्रॉन्ग है ही है, ओके, लेकिन जब ये स्टॉक ज़्यादा टाइम लेता है और ब्रेकआउट देता है तो ये वापस कभी रुकता नहीं है। तो यहाँ पे से जो इसने जो पैटर्न बनाया था ये पूरा H N S continuation setup pattern का सेटअप था, head and shoulder continuation pattern. और उसके बाद में क्या हुआ कि ये ब्रेकआउट देके ऊपर गया और रीटेस्ट करने आया। रीटेस्ट करके इसने एक कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया जिसको बोलते हैं dragon fly doji. Dragon fly doji जो था वहां पे रीटेस्ट लिया ब्रेकआउट का, और अब वापस जो आ, आपका जो ब्रेकआउट का है ऊपर जो हाई मारा था उसको आज इसने ब्रेकआउट दे दिया और उसको तोड़ दिया है। अब अगर वो प्राइस को तोड़ दिया है इसने तो आपको क्या लगता है ये स्टॉक के अंदर क्या हो सकता है? ये स्टॉक आपको बहुत अच्छा अपसाइड दिखा सकता है। क्यों? क्योंकि ये जो हाई था ना ब्रेकआउट के ऊपर वाला वो भी अब निकल चुका है अब, और ब्रेकआउट भी हो चुका, ब्रेकआउट रीटेस्ट भी हो चुका है, अब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब इसका काम है ऊपर ही जाना, ओके। और मुझे ऐसा लग रहा है, मेरा ये अनुमान है कि एक अच्छा अपसाइड दिखा सकता है। यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस लगा लो, बफर थोड़ा रखूंगा मैं,
1 lakh plus users, 1 lakh plus YouTube subscribers, 80 plus courses and 200 plus hours of learning content. ये सब कुछ upsurge ने सिर्फ 20 मंथ्स में अचीव किया है and none of this would have been possible without your constant support and feedback. इस जर्नी में हमारी कोशिश हमेशा ये रही है कि हम आपके फेवरेट ट्रेडर्स के साथ वीडियोस, कोर्सेज और पॉडकास्ट क्यूरेट करते रहे ताकि आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचे। हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और लिमिटेड टाइम ऑफर लाए हैं। विद इन दिस ऑफर आप हमारा कोई भी कोर्स रुपीज़ हंड्रेड रुपीज़ में और कोई भी master class rupees one thousand rupees में अवेल कर सकते हैं। और तो और हमारा सिक्स मंथ सब्सक्रिप्शन प्लान जिसमें आप सारे कोर्सेज अवेल कर सकते हो वो भी हम रुपीज़ वन थाउजेंड रुपीज़ में ऑफर कर रहे हैं। ये ऑफर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर अवेलेबल है और उस पर क्लिक करके आप उसे ले सकते हो। सो हरी अप।
और यहाँ पे ऊपर आपका आ, इसके ऊपर एंट्री होना चाहिए। तो ये रहा हमारा एनएमडीसी का चार्ट। अभी दोस्तों जो हमारा वेट था कि स्टेज टू ब्रेकआउट वाला स्टॉक, वो मैं अभी आपके साथ में डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों आपका स्टेज टू वाला स्टॉक और ये स्टॉक का नाम है जी आर इंफ्रा। अभी सुनील सर स्टेज टू कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? तो सबसे पहली बात तो ये जो आपका जो ऊपर से जो प्राइस नीचे आया, ये स्टेज फोर के अंदर प्राइस था इसका, ओके, क्योंकि 30 ईएमए के अगर नीचे प्राइस चल रहा है ना तो समझ लेना कि ये स्टेज फोर है। और जब आपका जो स्टॉक का प्राइस है ईएमए को ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे काटने लग जाए, ओके, और अगर आपको कोई एक पैटर्न बनाए, लेंदी पैटर्न, ओके, और उसका रेजिस्टेंस टूटते हुए दिखे तो मतलब समझ लेना कि वो जो स्टेज वन का जो पैटर्न था उसका ब्रेकआउट मिल चुका है। और ये जो है ना दोस्तों, अभी हमें स्टेज टू ब्रेकआउट मिल चुका है। अब यहाँ से रुकने का नाम नहीं ले सकता है स्टॉक और यहाँ से एक अच्छा अपसाइड दिखा सकता है। तो आ, अभी आप बोलोगे कि इसमें ईएमए कौन सा यूज करना है ट्रेंड के लिए, इसमें यूज होता है थर्टी ईएमए। अगर स्टॉक स्टेज वन बना रहा है और थर्टी ईएमए भी ऊपर की तरफ जाते हुए दिख रहा है और स्टेज वन का जो रेजिस्टेंस का जो लाइन था वो भी ब्रेकआउट हो चुका है, तो अब यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड देखने मिलेगा हमें, ओके, तो वो इसके अंदर दिख रहा है। तो आप बोलोगे कि सुनील सर एंट्री कहाँ बनेगी? एंट्री बनेगी जैसे कैंडल के ऊपर प्राइस जाता है, मंडे को जैसे इसके भाव ऊपर जाएगा वन फाइव सेवन सिक्स के ऊपर आप एंट्री बना लेना। और जो स्टेज टू का जो ब्रेकआउट कैंडल है, ओके, स्टेज ये जो वन जो बना और स्टेज टू का जो पूरा ब्रेकआउट कैंडल है, स्टेज टू दोस्तों बहुत ही स्ट्रॉन्ग अपसाइड देता है आपको। और ये जो कैंडल बनाया ना, ये भी वाइड रेंज ब्रेकआउट कैंडल है स्टेज टू का, ओके, तो ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और ऊपर का जो ब्लू लाइन है वो आपका एंट्री का पॉइंट होना चाहिए। इसके ऊपर जाता है तो सुनील सर अगर इसके ऊपर नहीं जाता और गैप डाउन ओपन हो जाता है तो नहीं आपको एंट्री करना है। आपको स्टेज एनालिसिस के ऊपर बहुत ही जल्दी मेरे आ, मतलब मेरा जो पॉडकास्ट है upsurge के ऊपर आउट होने वाला है, वो भी आप देख लेना, तो आपको पूरा ये जो स्टेज एनालिसिस का मेथोडोलॉजी है वो आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करना मत भूलना, कमेंट करना मत भूलना, और मैं ऐसे मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and bye bye.